अगर आप पौधे को पेस्ट इंसेक्ट फ्री रखना चाहते हैं, इस समय fungus problem आपके प्लांट में ना लगे, मिलीबग की समस्या ना लगे, तो कुछ सावधानियाँ जो आपको इस समय बरतनी है, कुछ गलतियाँ जो आपको करने से इस समय बचनी है। तो welcome friends, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए वीडियो के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कि कौन-कौन से गलतियाँ करने से हमारे पौधे में मिलीबग फंगस की प्रॉब्लम प्लांट में अक्सर देखे जाते हैं। अगर हम इन गलतियों को करने से बचें तो बहुत हद तक प्लांट को, आप अपने प्लांट को fungus problem से बचा सकते हैं, मिलीबग की समस्या से बचा सकते हैं। और इस rainyseason में आपके प्लांट हरे भरे और अच्छी मात्रा में फूल देंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से चार से पाँच पॉइंट का जिक्र करूंगी जो अक्सर हम लोग करते हैं और इन गलतियों के कारण ही हमारे प्लांट में मिलीबग और fungus problem अक्सर देखे जाते हैं। सबसे पहला जो गलती हम इस समय करते हैं, अक्सर प्लांट लगाने के लिए, प्लांट की रिपोर्टिंग करने के लिए इस समय किचन वेस्ट का यूज करना, प्याज के छिलके या फिर वेजिटेबल पील्स के छिलके का यूज करना। इस तरह से हम भरकर मिट्टी के नीचे इस तरह से भर देते हैं और ऊपर मिट्टी डालकर पौधे को लगा देते हैं या फिर पौधे की कटिंग लगा देते हैं। तो इस तरह तो आप पौधे लगा देते हैं, लेकिन ये धीरे-धीरे ये किचन वेस्ट ही है जो रूट में fungus problem को इस समय क्रिएट करते हैं। लगातार बारिश के कारण ये अभी कंपोस्ट नहीं बने हैं, लेकिन ये धीरे-धीरे अगर इस, इस तरह से प्लांट रिपोर्टिंग करेंगे पूरे कंपोस्ट डालकर, तो इस समय अक्सर हमारे पौधे fungus problem के घिर जाएंगे। तो ये गलतियां आपको नहीं करनी है। खासकर इस rainyseason में किचन वेस्ट का यूज आप कम से कम करें, वेजिटेबल्स या सब्जियों के पील्स का यूज आप ना करें। हाँ, इसका यूज आप कंपोस्ट बनाने के लिए कर सकते हैं, लेकिन प्लांट की रिपोर्टिंग करने में बिल्कुल भी ना करें या फिर कटिंग लगाने में। हमेशा आप कोशिश करें मिट्टी में लगाएं या फिर उसमें खाद नीम खली मिक्स करके ही आप लगाएं। इस तरह से आप कभी भी रिपोर्टिंग ना करें आधी मिट्टी और आधा कंपोस्ट डालकर, नहीं तो आपके प्लांट पूरे फंगस से घिर सक-, घिर सकते हैं इस समय बारिश के सीजन में। दूसरा जो कारण है, इस समय कुछ ऐसे भी पौधे हमारे गार्डन में होते हैं, ऊपर से ग्रोथ तो करते रहते हैं लेकिन नीचे से पूरी तरह से आप देख सकते हैं एक क्रिस्तमम के प्लांट हैं। इसकी प्रूनिंग मैं हार्ड प्रूनिंग समर में ही की थी, इस समय इसकी ग्रोथ भी हो रही है, लेकिन देखिए, लेकिन नीचे से बहुत सारे पत्ते सूख रहे हैं। अगर ये पत्ते पूरी तरह से गमले में गिरेंगे और गिरते गिरते ये पूरे क्रिस्तमम के प्लांट को सुखा सकते हैं। तो इस समय इन प्लांटों को आपको चेक करनी है कौन से ऐसे प्लांट है जो नीचे से पूरी तरह से सूख रहे हैं और ऊपर से हरे भरे हैं। उन प्लांटों की आप इस समय हार्ड प्रूनिंग कर दें और इन सूखे हुए पत्ते को गमले में ना रखें, नहीं तो ये धीरे धीरे पूरे प्लांट को आपको ख़राब कर देंगे। जैसे कि देखिए, मैं कुछ प्लांटों को मैं हार्ड प्रूनिंग कर चुकी हूँ क्योंकि इस प्लांट की भी यही स्थिति थी, नीचे से पूरे पत्ते सूख रहे थे और ऊपर से पत्ते पीले हो रहे थे, यानी कि प्लांट पूरी तरह से ख़राब होने की स्थिति में थे। तो इस स्थिति में भी अक्सर पौधे में fungus problem क्रिएट हो जाते हैं। तो fungus problem से बचने के लिए आपको इस समय जितने भी इस तरह के प्लांट हैं जो नीचे से पूरी तरह से ड्राई हो रहे हैं उसके पत्ते, सबसे पहले आपको हार्ड प्रूनिंग कर देनी है। जैसे कि देख सकते हैं, मैं भी क्रिस्तमम के प्लांट की हार्ड प्रूनिंग कर दूँगी और आप चाहें तो इनके कटिंग को इस समय लगाकर नए पौधे तैयार कर सकते हैं। नहीं तो ये पूरे अगर इसकी हार्ड प्रूनिंग नहीं करते हैं तो पूरी तरह से ये प्लांट को ख़राब कर देंगे। तो आप अपने गार्डन में चेक करें कि आपके भी गार्डन में इस तरह के प्लांट तो नहीं हैं जो नीचे से सूख रहे हैं और ऊपर से हरे भरे हैं। तो उन सब की आप इस समय हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं rainyseason में और अपने प्लांट को पेस्ट इंसेक्ट होने से बचा सकते हैं। और तीसरा जो सबसे बड़ा कारण है इस समय पेस्ट इंसेक्ट होने का, किचन वेस्ट का इस समय यूज करना। इस समय किचन वेस्ट आप यूज करने से अवॉइड करें, क्योंकि इस समय आपको अगर इस प्याज के छिलके का आप फर्टिलाइज़र या फिर वेजिटेबल्स पील्स के फर्टिलाइज़र यूज करते हैं तो ये भी फर्टिलाइज़र आपके पौधे में fungus problem को क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि इस समय लिक्विड फॉर्म में आपको यूज नहीं करनी है। जब भी आपको यूज करनी है ड्राई फॉर्म में, तो इस समय आप वेजिटेबल्स या फ्रूट वाले छिलके का फर्टिलाइज़र यूज ना करें। अगर यूज ही करना चाहते हैं तो जब बारिश रुकी हो तो थोड़े मात्रा में पूरे अच्छी तरह से छान कर यूज करें, नहीं तो बिना छाने अगर यूज करते हैं तो वो भी मिलीबग और fungus problem को बढ़ाने का काम करेंगे और इस तरह से आपके पौधे पूरी तरह से ख़राब हो जाएँगे। और लास्ट में जो इम्पोर्टेंट टिप्स बता रही हूँ, इस समय कटिंग तो लगा लेते हैं लेकिन हम नोटिस नहीं करते कि गमले के ड्रेनेज होल बंद हैं या फिर खुले हुए हैं। इस तरह से हम कटिंग लगा लेते हैं और धीरे-धीरे एक कटिंग पूरी तरह से ख़राब हो जाते हैं। ये देख सकते हैं इसमें कुछ कटिंग मैं ऐसे ही गाड़ दी थी ये जेड प्लांट की, और देखिए ये पूरी तरह से इसके मिट्टी भी ख़राब हो चुके हैं क्योंकि इसके पूरे ड्रेनेज होल पूरी तरह से बंद हैं और ये पूरी तरह से मिट्टी के ऊपर fungus problem दिख रहे हैं, यानी कि पूरे मिट्टी ख़राब हो चुके हैं। और देखिए मिट्टी ख़राब होने के वजह से पूरे प्लांट कटिंग भी धीरे धीरे ख़राब होने की स्थिति में है। तो इस तरह से हम प्लांट या पौधे को लगा लेते हैं नर्सरी से लाकर या फिर कटिंग लगा लेते हैं, लेकिन चेक नहीं करते कि उसकी मिट्टी कैसी है। अगर मिट्टी अनहेल्दी है या फिर उसके ड्रेनेज होल बंद है तो पूरी तरह से आपके पौधे ख़राब हो सकते हैं। अनहेल्दी मिट्टी भी इस समय यूज करना सही नहीं है। तो इस समय आप कोशिश करें जो भी मिट्टी वगैरह यूज कर रहे हैं अच्छी तरह से उसमें फंगिसाइड, नीम खली मिक्स करके ही पौधे को लगाएँ। अनहेल्दी मिट्टी का यूज ना करें, बिल्कुल हेल्दी मिट्टी होनी चाहिए, नहीं तो इस तरह से अनहेल्दी मिट्टी भी fungus problem को क्रिएट करते हैं। तभी आपके पौधे मिट्टी अगर हेल्दी होंगे, उपजाऊ होंगे, तभी आपके पौधे की कटिंग भी अच्छी तरह से डेवलप होंगे और पौधे की ग्रोथ भी दुगनी तेज़ी से होगी। तो फ्रेंड्स, अगर rainyseason में इन गलतियों को करने से बचें तो आप अपने पौधे में ना हेल्दी ग्रोथ इस समय ले सकते हैं, बल्कि कलियाँ और फूल और फल की संख्या भी दुगनी मात्रा में इस समय देखे जाएंगे। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए धन्यवाद।